देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में ये कह रहे हैं ड्रॉ अ सर्कल, ठीक है। सबसे पहले तो हम एक सर्कल बना लेते हैं। ये कह रहे हैं इस सर्कल से दो लाइंस ऐसी बनाओ जिसमें से एक टेंजेंट हो और एक उस सीकेंट हो। तो टेंजेंट क्या होती है बच्चों, दोनों पैरेलल हो आपस में। टेंजेंट क्या होती है, जो सर्कल को एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे। तो ये मेरी टेंजेंट यहाँ से हो गई, ठीक है। दिस इज, सपोज करो this is line P Q, ठीक। एक सीकेंट बनाओ जो इसके एकदम पैरेलल हो। सीकेंट क्या होती है बच्चों, जो सर्कल को दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करे, कर रही है दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट, तो ये सीकेंट हो गई। तो suppose this is A B, तो यहाँ पर A B is parallel to P Q and क्या है, P Q is the tangent and A, A B is secant here, ठीक है। क्लियर है, आगे अच्छे से समझ में वाला क्वेश्चन। Here we complete exercise 9.1। Please बच्चों का वीडियो अच्छे से समझ में आ रही है तुम लोग को, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो और शेयर करो। Thank you for watching Braino Solutions.